हेलो फ्रेंस कैसे हैं आप सभी लोग उमीद करते हैं कि बहुत बहुत अच्छे से होंगे तो फ्रेंस आज मैं आप लोगों को रिलिंग के सामने जो भी प्लांट लगे हैं उन्हीं दिखाने जा रहे हैं देखिए यह है बेबी संरोज प्लांट और इनकी खुबसूरत फूल मन को मोह ले रहे हैं तो इस प्लांट को मैं हैंगिंग बास्केट में लगाई हूं अब तो काफी घने हो गए हैं देखिए तो इनकी भी कटिंग बहुत ही आराम से लग जाती है और यह देखें टेंगल ह और जादा से जादा जो भी चुटे प्लांट होते हैं मेहंग बास्केट में ही लगाते हूं क्योंकि जगह नहीं है और देखिए जो है पार्सनेल तो आज थोड़ी बहुत धूप मिली है इन्हें क्योंकि इस पोड़े को धूप की जादा से ज़रूत होती है समर से जन में और आपको पता दू कि जितनी अच्छी नहीं दूप मिलेगी न उतनी बड़ी असे में फ्लावरिंग होगी फूल तो खिले थी लेकिन कुछ सूप गया है इन्हें निकालना है और एदे के मौस रोज इनके जो कलर हैं मुझे बहुत अच्छी लग रहे हैं आपको कैसा एदियो बना कर आप लोगों के साथ सेयर करो तो इसमें खुषू भले ही नहीं लेकिन बहुत ही ज़ाद़ खुफूरत लगते हैं और कई कलर में आते हैं बहुत अच्छी लगते हैं और एज हो ना समर सीजन में अच्छी खासी घ्रोध करते हैं अगर हम एच्छी तरह से छीचेब करके मेरी कोचिया कोचिया यह सीड़ का अब की बार तो मैंने छादा नहीं बसंदिंगें एक दो पवधे हैं अनार का मैं अवे बेल ने पैल और आप राजिता इनके प्वोलों की कलर है मुझे बहुत अच्छे लगते हैं और वैसे आपको बता दू कि पूजा पाथ में फूलों की कमी नहीं होती है यह देखिए कितने अच्छे सेन में फ्लावरिंग हो रही है तो फिंस रिलिंग की सामने थोड़ी बहुत जो भी जगह है मैं यहां पर सभी पूदों को रख दी पानी समय समय से देती रहती हूं वैसी बारिश को रही थी लेकिन दो-चार दें से पहुचादा हुमर से बरसात नहीं हो रही है धूपी अच्छी खांसी नहीं हो रही है लेकिन गर्मी बहुत है कि देखिए कितना सुन्दर लग रहा है तो फ्रेंज परसनील को हम छुटी बड़ी पोट में लगा सकते हैं बहुत याराम से लग जाती है परसनील होई मौसरोच हुआ यह देखिए कितना अच्छा लग रहा है तो ज्यादा से ज्यादा मैंने इन्हें बासकेट में ही लगाई है और अच्छा भी लगता है यह द सच बताएं आपको मन को बहुत ही ज्यादा सुखून मिलता है कि कम जगह में देखिए हमने थोड़े बहुत पोधे लगाए है लेकिन बहुत ही अच्छा लगता है यह देखिए कितना सुंदर कलर है इनकी फूलों का तो फ्रेंज इस पोधे को जादा करने की ज़रूत नह लग जाते हैं और आपको दिखाते हैं हम यह देखिए कितना सुंदर लग रहा है भी शेक प्रोटेक्टर वाइन तो फ्रेंज इसे भी मैं जुहना कटिंग से ही लगाई और अब तो मैं चाहूं तो इसमें से कई कटिंग तयार कर सकती हूं बहुत ही आराम से लग जाते है यह देखिए तेंगल हाट कितना खुर्फ सूरत लग रहा है तो फ्रिंस पेड़ पौधों का सौक रखना चाहिए क्योंकि जो पेड़ पौधे होते हैं ना मन को बहुत ही ज्यादा सुकून देते हैं यह देखिए कितना अच्छा लग रहा है छुटी चुटी कलिया है इस और बिल्कुल मुझा गये थे लेकिन अब जाकिन मीजान आई है ए देखिए जो एक कनेर का है तो इनकी फौलो का इंतजार कर रहे हैं अब देखते हैं किस कलर में फौल आते हैं तो फ्रिंस यही सब जो है ना मैं रेलिंग के सामने लगाई हुई हूई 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 और यह कमेंट और सब्सक्राइब करिएगा और हाँ जो भी गलते हो कमेंट में चरूर वताईएगा फिर मिलते हैं आप लोगों से निश्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद